STOCK MARKET STOCK MARKET में अपने Portfolio को सेफ गार्ड कैसे किया जाए। आप सब खबरें सुन रहे होंगे STOCK MARKET में आने वाले समय में हो सकता है एक इकोनॉमिक क्राइसिस आए, एक फाइनेंशियल क्राइसिस आए और एक हेल्थ क्राइसिस भी आ जाए। तो ये सारी चीज़ों को देखते हुए अपने Portfolio को किस प्रकार से सेफ गार्ड किया जाए, क्योंकि SHARE MARKET में ऐसी कहावत है कि पैसा बनाना तो बहुत आसान होता है, हर कोई पैसा यहाँ पर बना लेता है रैंडम शेयर खरीद के जब तक यहाँ पर सिचुएशन अच्छी रहती है, लेकिन उस पैसे को बचाना 30 साल, 40 साल, 50 साल, 60 साल तक उस पैसे को बचाना काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर मुश्किल हो जाता है। तो मैं आज आपको कुछ ऐसे ट्रिक्स, 5 महामंत्र आपको बताने वाला हूं जो आपके Portfolio को सेफ गार्ड प्रोवाइड करेंगे, सेफ्टी प्रोवाइड करेंगे और अगर आप इसे अच्छी तरह से यूज़ करते हैं, आपके Portfolio को आप इसे कैपिटलाइज करते हैं तो आपको ना सिर्फ प्रोटेक्ट करेंगे बल्कि आपको अच्छा रिटर्न भी यहाँ पर बना कर देंगे। किसी महान इंसान ने कहा है कि फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कैसे शुरुआत करते हैं, लेकिन ये ज़रूर फ़र्क पड़ता है कि किस प्रकार से आप यहाँ पर फिनिश करते हैं। तो यहाँ पर फ़र्क नहीं पड़ता कि आप शेयर बाज़ार में आकर शुरुआत में क्या कर रहे हैं, लेकिन आप किस प्रकार से अंत करेंगे अपने कैरियर को 30 साल, 40 साल, 50 साल, 60 साल में SHARE MARKET में, वो सारा चीज़ यहाँ पर डिटरमाइन करेगा और आपका नेटवर्थ यहाँ पर बताएगा। तो आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट आप सबके लिए, पूरा देखें, बिना स्किप किए देखें, ऐसा वीडियो आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। नमस्कार, मैं अंकित, शुरू करते हैं Market Maestro philosophy of long term investing. सबसे पहले जैसे ही हम सुनते हैं कि अपने Portfolio को बचाना है, किसी प्रकार के CRASH अगर आ जाए, तो हम यहाँ पर दो ही चीज़ सुनते हैं भाई, या तो गोल्ड यूज़ कर लो या तो नए लोग आजकल क्रिप्टो यूज़ कर लो। और इन्फ्लेशन भी आ गया तब भी गोल्ड यूज़ कर लो और तब भी क्रिप्टो यूज़ कर लो। तो क्या ये वाकई सच है? तो इसका जवाब है बिल्कुल नहीं। हमेशा याद रखिए, gold and crypto has no value. बहुत सारे एनालिस्ट लोग यहाँ पर बात करते हैं गोल्ड और क्रिप्टो की, लेकिन इन दोनों की कोई भी यहाँ पर वैल्यू नहीं है। ना ही ये आपके Portfolio को सेफगार्ड प्रोवाइड कर सकते हैं, ना ही ये आपके Portfolio को इन्हेंस कर सकते हैं, ना ही आपके Portfolio को कंपाउंडिंग प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये आप अपने माइंड में एकदम क्लियर रखें। लेकिन अब अपने Portfolio को हम बचाए तो बचाए कैसे? जब गोल्ड नहीं यूज़ करेंगे, क्रिप्टो नहीं यूज़ करेंगे, तो हम यहाँ पर किस प्रकार से अपने Portfolio को किसी भी प्रकार के क्राइसिस से, STOCK MARKET के क्राइसिस से बचाए? तो देखिए, मैं आपको आज 5 ट्रिक बताऊंगा जिसमें financial crisis, economic crisis, health crisis सबको कवर करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि एक अनसर्टेनिटी ये भी है कि इकोनॉमिक क्राइसिस और फाइनेंशियल क्राइसिस आ जाए, हेल्थ क्राइसिस कोविड को लेके भी काफ़ी ज़्यादा अनसर्टेनिटी बनी हुई है। तो हमें सब चीज़ को कवर करके यहाँ पर चलना होगा और उसके लिए आपको 5 मंत्र बताने वाला हूँ। सबसे पहला मंत्र, अपने Portfolio का 50% कैश रिजर्व रखें, ताकि जब मार्केट नीचे आए तो आप अच्छे शेयर को अच्छे सस्ते दाम पे खरीद के एवरेज कर ले। अच्छा इन्वेस्टर वो नहीं है जो बढ़ते हुए शेयर को बढ़ते हुए प्राइस पे खरीदे, अच्छा शेयर वो है जो गिरते हुए शेयर को गिरते प्राइस पे खरीदे। तो इंतजार करें, अपने समय का इंतजार करें और गिरते हुए शेयर को गिरते प्राइस पे खरीदने के लिए आपके पास कम से कम पैसा होना चाहिए और आपके Portfolio का 50% पैसा सफिशिएंट है। महामंत्र नंबर 2 कि आप बीच-बीच में, आप बीच-बीच में अपने एसआईपी को 2 से 3 महीने के लिए रोक दें।
अब ये काफ़ी कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट है कि आप अपने एसआईपी को बीच-बीच में रोकेंगे, इससे क्या होगा। देखिए क्या होता है, कई बार हमें खुद भी नहीं पता चलता है कि हम कितना पैसा मार्केट में लगा रहे हैं और हमारा जो इक्विटी एक्सपोजर है वो यहाँ पर बढ़ता चला जाता है। कई बार ऐसे केसेस आते हैं कि किसी इंडिविजुअल की एज 50-60 साल है और उसने इक्विटी में 80-90% पैसा लगा कर रखा हुआ है। अभी क्या है, बढ़ते हुए मार्केट में अगर आप एसआईपी को पॉज दोगे 2 से 3 महीने तो ऑटोमेटिकली आपका जो इक्विटी एलोकेशन है वो स्टेबल हो जाएगा, वो आपका वहीं पर रहेगा क्योंकि आप पैसे लगा रहे नहीं हो इक्विटी में, और वो पैसे जो आप सेव करोगे वो ऑटोमेटिकली आपका कैश यहाँ पर बन जाएगा, यानी कि डेट पोर्शन आपका बढ़ जाएगा। तो जब डेट पोर्शन बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली इक्विटी पोर्शन कम हो जाएगा। तो ऐसा कई बार आपको ट्रिक यूज़ करना पड़ता है, जिमिक यूज़ करना पड़ता है Portfolio को बैलेंस करने के लिए कि आप 2 से 3 महीने बिल्कुल शांति से यहाँ पर बैठ जाएं, कोई भी स्टेप ना ले। इससे क्या होता है, एक बैलेंस यहाँ पर बन जाता है। महामंत्र नंबर 3, हमेशा हमेशा बढ़ते हुए मार्केट में आपको 10 से 20% पैसा डिविडेंड पेइंग स्टॉक्स में लगाना चाहिए। अब डिविडेंड पेइंग स्टॉक्स आपको यहाँ पर रखने की ज़रूरत है, ये आपके Portfolio को सेफ्टी प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि जब भी यहाँ पर आपको डिविडेंड मिलता है तो आपका यहाँ पर जो कैश पोर्शन है वो भी यहाँ पर बढ़ जाता है और आपका इक्विटी पोर्शन स्टेबल होकर यहाँ पर नीचे आता है। आपके पास और कैश होते हैं पैसे लगाने के लिए, रीइन्वेस्टमेंट करने के लिए, और आप यहाँ पर बेटर पोजीशन में ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ जाते हैं। एक और महामंत्र डिविडेंड पोजीशन में आपको ये मिलता है कि डिविडेंड पेइंग स्टॉक्स के जो पी है वो काफ़ी कम रहते हैं, तो वो गिरते भी कम है, तो आपको टोटली सेफ्टी प्रोवाइड करते हैं। अगर आप डिविडेंड पेइंग स्टॉक से मार्केट के बराबर या मार्केट से 19-20% का रिटर्न भी बना रहे हैं, that means you are very good और आप बहुत ही अच्छे पोजीशन में हैं। जब आप खत्म करेंगे STOCK MARKET को तो डेफिनेटली आप एक बहुत ही अच्छे पोजीशन के साथ, अबो एक्सीलेंट पोजीशन के साथ यहाँ पर खत्म करेंगे। महामंत्र नंबर 4 जो मैं खुद यूज करता हूं और आज से पहले आपने इस महामंत्र को नहीं सुना होगा, जो आज आप यहां पर जानेंगे वो है P into P B rule जो मैं यूज करता हूं। P into P B 32 से कम होना चाहिए, 32 से यहाँ पर कम होना चाहिए और ऐसे स्टॉक्स आपके Portfolio में 5 से 10% होने ही होने चाहिए। अगर आप किसी भी प्रकार से CRASH से बचना चाह रहे हैं या अपने Portfolio में स्टेबिलिटी और सेफगार्ड प्रोवाइड करना चाह रहे हैं तो P into P B thirty two से कम होना चाहिए। अब बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन हुआ होगा P into P B thirty two से कम ये कौन सा फॉर्मूला है। तो देखिए मैं आपको जैसे एक छोटा सा एग्जांपल बताता हूँ क्या करना है। जैसे मान लीजिए एक शेयर है पावर ग्रिड। अब पावर ग्रिड का मैं गूगल में जाके या टिकर टेप में जाके आप जहां भी जाना चाहें वहां पर जाकर आप देख सकते हैं पावर ग्रिड का पी कितना है, तो आपको पी दिखेगा 11 का। अब मैं टिकर टेप या फिर गूगल में जाकर देखूंगा कि भाई पावर ग्रिड का, या गूगल में जाकर या एनएससी में जाकर देखूंगा पावर ग्रिड का पीबी कितना है, तो पीबी आएगा 2 के आसपास। अब मैं क्या करूंगा, 11 के पी को 2 के पीबी से मल्टीप्लाई करूंगा, 11 टू ज़ा कितना हुआ 22। अगर वो 32 से कम है तो ये मेरे स्टॉक्स के लिस्ट में टिक लगा रहा है। तो ऐसे आपको 5 से 10 स्टॉक्स रखने चाहिए जहां पर P into P B thirty two से कम आए। ग्राहम यहां पर ये टेक्निक यूज किया करते थे अपने ज़माने में, जहां पर वो ऐसे स्टॉक्स रखते थे कुछ पोर्शन में जहां पर P into P B thirty two से कम होता था। हालांकि वो ऐसे ओवर एक्सपोजर रख दिए थे, जो गलती उन्होंने करी थी अपने किताब में उन्होंने खुद लिखा है कि वो बहुत सारे स्टॉक्स को ऐसे ले लिए थे जिनका P into P B thirty two से कम था, जिसके वजह से वो ग्रोथ स्टॉक्स में एलोकेट नहीं कर पाए थे। तो आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, सिर्फ 5 से 10% आपके Portfolio का पी पी बी 32 से कम वाले स्टॉक्स आपके Portfolio में आने चाहिए। महामंत्र नंबर 5 जो आपको करने की जरूरत है, अब हम इकोनॉमिक और फाइनेंशियल क्राइसिस से तो बच गए, अब आपको हेल्थ क्राइसिस भी तो देखना है, अपने हेल्थ का भी ध्यान करना है और रिस्क को मिटिगेट करना है। और उसके लिए आपको यहाँ पर चाहिए होगा, खास तौर पे अगर आप एक यंग स्टूडेंट है, 25 से 40 के एज ग्रुप में आते हैं, कवर करिए। और इसके लिए आपको चाहिए होगा एक ज़बरदस्त Term Insurance प्लान। देखिए Term Insurance में क्या होता है, मान लीजिए अगर आपको कुछ हो जाता है, आपके फैमिली को पूरा एक बार में लमसम इकट्ठा पैसा यहाँ पर मिल जाएगा। जिसने भी आपको यहाँ पर, जिसे आपने यहाँ पर नॉमिनी बनाया, उससे क्या होता है कि आपकी पूरी फैमिली यहाँ पर प्रोटेक्टेड हो जाएगी, आपको कुशन प्रोवाइड मिल जाएगा। और अभी कुछ यहाँ पर हो गया तो आपका ये काम में आएगा, आपकी फैमिली को जो पैसे है वो एक बार में यहाँ पर मिल जाएंगे और यहाँ पर कोई भी फाइनेंशियली आपको यहाँ पर जो है एक आपको प्रोटेक्शन यहाँ पर मिल जाएगा। इसमें अलग अलग प्रकार के राइडर मिल जाएगा, जैसे एक्सीडेंटल हो गया, राइडर हो गया, आपको क्रिटिकल इलनेस हो गया, अलग अलग प्रकार के आपको यहाँ पर बेनिफिट्स मिल जाते हैं। कितना लेना चाहिए, तो जनरल थंब रूल ये है कि आपको Term Insurance 20 टाइम्स लेना चाहिए आपके एनुअल इनकम का। अगर आपके एनुअल इनकम 5 लाख है तो आपको कम से कम 1 करोड़ तक का Term Insurance यहाँ पर लेना चाहिए। अब कैसे लेना है, तो आप ले सकते हैं यहाँ पर Policy Bazaar. Policy Bazaar में आप यहाँ पर कंपेयर कर सकते हैं 20 से ज़्यादा यहाँ पर अलग अलग प्रकार के इंश्योरेंस, और आप यहाँ पर 1 करोड़ तक का टर्म प्लान ले सकते हैं सिर्फ और सिर्फ चार सौ नब्बे रुपये में, और आपको यहाँ पाँच परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, twenty four into seven claim assist मिल जाएगा Policy Bazaar में। और Policy Bazaar में आपको 80 साल तक का यहाँ पर कवरेज मिल जाएगा और यहाँ पर आपको क्रिटिकल इलनेस का भी यहाँ पर आपको कवर दिख जाएगा। और Policy Bazaar एक ऐसा पोर्टल है जहाँ पर आप अपने प्रीमियम्स को भी बचा सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन लेते हैं, एजेंट का, का जो होता है पैसा वो आप यहाँ पर बचा सकते हैं अगर आप ऑनलाइन लेते हैं। इसमें आपको अलग अलग प्रकार के राइडर भी मिलते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया एक्सीडेंटल हो गया, और आपको टैक्स बेनिफिट भी मिलता है एटीसी में। और इसके साथ आपको एक डेडिकेटेड रिलेशनशिप मैनेजर मिल जाता है जो पूरे प्रोसेस में आपकी हेल्प यहाँ पर करने वाला है। तो आपको जो लिंक है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हूं, आप Policy Bazaar में जाकर अपने पसंद का यहाँ पर Term Insurance बेस्ट टर्म प्लान यहाँ पर पसंद करके नीचे डिस्क्रिप्शन से कंपेयर करके ले सकते हैं। अगर आपने आज मेरे ये पांच महामंत्र सुने हैं, पांच पंचतंत्र सुने हैं, तो आपके Portfolio को एक ऐसा रक्षा कवच मिलेगा जिसे भेदना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा और आप बहुत सारे पैसे शेयर बाजार से बना सकते हैं और हर प्रकार के क्राइसिस से बचने के लिए आप प्रिपेयर होकर यहाँ पर रह सकते हैं। और याद रखिएगा, सिर्फ सुनना ही नहीं, preparation is the best thing. आपको हमेशा याद रखना है कि आपको प्रिपरेशन करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। Portfolio में किसी भी प्रकार का डिसबैलेंस और किसी भी प्रकार का अनसेफ्टी और किसी भी प्रकार का ट्रबल मार्केट यहाँ पर हमेशा वॉच कर लेता है। तो हमेशा प्रिपेयर करके रखें, हर स्टेप को धीरे धीरे ले, एक प्रोसेस पे ध्यान दे ताकि आपको एंड रिजल्ट यहाँ पर फाइनली मिले। और जो उम्मीद है, मेरा जो महामंत्र है आपके Portfolio को एक अच्छा कवच यहाँ पर प्रोवाइड करे। वीडियो पसंद आया लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए SHARE MARKET से जुड़ी हुई।